सब्सक्राइब करिए स्टूडियो तक को बेल आइकन को विधारिए तैकि लेटेस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए श्वागत है आपका जॉब वेकेंसी के हेडलाइन्स के एक फ्रेस अपिसोड में तो जानते हैं आज का हेडलाइन्स विवी फाइनेंशियल सॉल्यूशन लिमिटेड ने रिक्वाइडमेंट जारी की है पोस्ट का नाम है एसिस्टेंट मैनेजर एस्टी ओफिसर पोस्ट लास्ट डेट अफ सब्मीशन 11 में है एप्लिकेशन के सब्मीशन को 11 में रखा गया है क्वालिफिकेशन की बात करें तो एसिस्टेंट पोस्ट के लिए पोस्ट ग्रेजुएट और ग्रेजुएट ज़रूरी है साथ ही एज लिमिट भी 45 के लबसम है आप ऑनलाइन एप्लिकेशन को सेंट कर सकते हैं केरियर्स एड़रेट बी ओवी फाइनेंशियल डॉट कॉम पे नौर्थ दिल्ली मेंसिपल कॉंसे यानिकी एंडी एमसी ने अपने पोस्ट साइकेट्रिस्ट के लिए एप्लिकेशन को जारी कर दी है आपको इंटर्व्यू के बेसिस पे जो कि 24 अपडिल को प्ली जाएग पोस्ट एक ही है सलेरी लबसम 25,000 के लबसम मिलेगी क्वालिफिकेशन आपकेंबी या डी एनबी डिपलोमा साइकेट्रिस्ट में होनी चाहिए है अचाचल इंफ्राटेक सर्विस लिमीटेट्ट जो की एक सबसीडियरी है एचाचल लाइफ के लिमीटेट्ट की उसने अपने एंप्लॉइमेंट के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है लबसम भैकेंड पोस्ट 106 के लिए जिसमें सेनियर मेनेजर पोस्ट इंजिनियर मे कि एस्टिपी एज एच आई पी आई टी याड़ कंब पे है लांस्ट इट इसकी अठाइ सप्रील के लबसम है अगने बारत को किकोल लिमीटेट रिक्वार्मेंट को जारी की है पोस्ट डैरेक्टर है एक पोस्ट है सलई लबसम एक लाग के लबसम है जॉब लोकेशन नि नमबर 14 जी जी ओ कॉंप्लेक्स लोधी रोड न्यू देल्ली है सेलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इंटर्व्यू के साथ रेटेन एक्जाम भी आपको देने परेंगे Tata Institute of Social Service ने अपने पोस्ट प्रोजेक्ट कोडिनेटर के लिए एक एक्सपिडियेंस और क्वालिफाइट के लिए एप्लिकेशन को जाड़ी कर दिया है एक ही पोस्ट है क्वालिफिकेशन पोस्ट ग्रेजवेट सोसल वर्क में होनी चाहिए आपको 26-2020 लाज़ डेट है एप्लाइंग के लिए लोकेशन इसकी अंदाबाद है एज लबसम डिपार्टमेंट के ऊपर डिपेंट करती है कौन सा डिपार्टमेंट आपको चूज की जाती है सेलरी लबसम 55,000 से 65,000 के लबसम मिलेगी एलिजबिल्टी, डोकोमेंट और क्वालिफिकेशन साथ में डेट अब बात की सर्टिफिकेट आपको एटेस्ट करके इसे में एपलाइ करनी परेगी तो जो वेकेंसी के हेडलाइन्स में इतना ही हमें उमीद है आपको एपिसोड पसंद आई होगी अगर वीडियो को लाइक शेयर ने किया तो लाइक शेयर कर देना चैनल को सब्सक्राब करना ना भूलना धन्यवाद